भारतिय जनता पार्टी के राष्ट्री अध्यक्ष, स्रिमान जेपी नड़्डा जी, राजनास्वी जी, अम्रभाई निर्मला जी, भाजपा के अन्य वरिष्ठ पदाजिकारी गान, देश के कौने कौने में उपसित, सभी भाजपा कार करता है, आज बहुत ही शुब दिन है, देश के कई राज्यों में, इस समय नव वर्ष का उत्सा है, बंगाल में पोएला वैशाक का आनंद है, समय बोहाद विभू के साथ देश बैशाजिक्षी का जश्ण भी मरा रहा है, ओडिसा में पाना सक्रांती हो, पेरल में बीशु हो, या फिर तमिल नाडु में, नव वर्ष पुथालू हो, सबको सुपकामनाओं का दौर चल रहा है, आज नवरात्री के छठे दिन, हम सभी मा काच्याईनी की पूजा करते हैं, और मा काच्याईनी, अपने दोनों भुजावों में, अमल धारण किये हुए है, ये संयोग भी बहुत बड़ा आशिर्वाद है, इनके सब के साथ सोने में सुहागा, आज बाबा साब आमबेड करकी जैनती भी है, आज भाजपाने विख्षिद भारत के संकल्प पत्र को देश के सामने रखा है, मैं आप सभी को, सभी देश सवाश्यों को बहुत बहुत बड़ाई देता हूँ, राजना जी और उनकी प्वीरी टीम को भी उत्तम मैनिफेस्टों तयार करने के लिए उनका अभिम्शन करता हूँ, मैं देश भर्ष में से लाखों लोगों ने भारतिये जनता पार्टी के प्रति, अब प्रतिम विश्मास रखते हुए जो सुझाव बेजे, इस संकल्प पत्र को बनाने में सक्रिय भागिदारी निभाई, इसके लिए भी देश के लाखों ऐसे सक्रिय नागरी अभिनंदन के अधिकारी हैं, उनका भी धन्यवाद करता हूँ, पूरे देश को भाजपा के संकल्प पत्र का बहुत इंतजार रहता है, और इसका एक बड़ा कारण है, वर्स वर्सों में भाजपा ने अपने संकल्प पत्र के हर बिंदू को गारंटी के रूप में जमीन पर उतारा है, भाजपा ने मैनिफेस्टों की सुचिता को फिर स्थापित किया है, ये संकल्प पत्र विक्सिद भारत के चार मर्बुत संप, युवा शक्ति, नारी शक्ति, गरीब, किसान, इन सभी को सस्थ करता है, हमारा फोकस, dignity of life उस पर है, हमारा फोकस, quality of life उस पर है, हमारा फोकस, निवेज से नोकरी, निवेज से नोकरी पर भी है, इस संकल्प पत्र में, quantity of opportunities और quality of opportunities दोनों पर बहुत जोर दिया गया है, एक तरफ हमने कई सारे infrastructure निर्माद से बड़ी संख्या में रोजगार बनाने की मुद्प की है, दूसरी तरफ हम start-up और global centers को बढ़ावा देकर, high value services पर भी ध्यान देने जा रहे हैं, भाजपा के संकल्प पत्र में, युवा भारत की युवा आकांशाओं का प्रति भीम्ब है, अधियो भाजपा सरकार जें, पिछले दस वर्ष पचीस करोड लोगों को गरीबी से बहार निकाल कर, हमने सिद्ध किया है, कि हम परणाम लाने के लिए काम करते हैं, लेकिन काम बहार रुटता नहीं है, जो लोग गरीबी से बहार आएं, इनको भी लंबे अर्षे तक संबल की आवशकता है, नहीं तो कभी-कभी एक छोटी सी कठिनाई भी फिर से उतको एक बर घरीबी में धकेल देती हैं, हम जानते हैं, अस्पताल में मरीज का आपरिशन बढ़िया हो गया होगा, सारे परामेटर तबियत के ठीक होंगे, फिर भी डॉक्टर कहते हैं, कि जड़ा घर जाके महिना दो महिना ये चीज़े समालना हूँ, ये उन्हें स्वात के लिए कहते हैं, वैसे ही गरीबी से जो गरीबी बहार निकल करके आया है, उसको भी कुछ समय के लिए बहुत सम्बल की आवशकता होती हैं, ताकि किसी भी काण से वो गरीबी में प्लार तपिस जाने के लिए मजबूर नहों जाए, इसी सोच के साथ भाज़पा ने गरीब कल्यान की कई योजनों के विस्तार का भी संकल्प किया है मोदी की गारंटी है कि मुप्त राशन की योजना आने वाले पांच साल तक जारी रहेगी हम एस सुनिशित करेंगे कि गरीब के भोजन की थाली पोशण योग और उसके मन को संतोर देने वाली हो और एफोर्डेबल ही और सस्ती भी हो यानि पेड़ भी भी हरें मन भी भरें और जेब भी भरा रहें मोदी की गारंटी है कि जन आउसदी केंद्रों पर असी परसंट डिसकाउंट के साथ सस्ती दवाएं मिलती रहेगी इतना ही नहीं इन दवाईयों के जन आउसद्री के केंद्रों का हम विस्तार भी करेंगे मोदी की गारंटी है कि आउश्मा भारत के तहट पांच लाख रुप तक का मुप्त इलाज मिलता रहेगा मोदी की गारंटी के इसी क्रम में भाजबाने एक बहुत बड़ा निर्णे लिया है ये निर्णे सत्तर वर्ष की आयोग से उपर के सभी बुजुर्गों से जुड़ा है आज जो बुजुर्ग है उनकी बहुत बड़ी किंता होती है कि बिमारी की सिटी में इलाज का खर्च कैसे आएगी और ये मद्यम्बर्ग परिवार को ज़्यादा होती है अब भाजपा ने संकल्प लिया है कि सत्तर वर्ष की आयोग से उपर के हर बुजुर्गों आयुश्मान योजना के दायरे में आया जाएगा सत्तर साल के उपर के हर बुजुर्गों चाहे वो गरीब हो चाहे मद्यम्बर के हो चाहे उच्च मद्यम्बर के हो ये एक नया दायरा होगा जिनको पाँच लाख रुप्य तक के मुप्र इलाज की सुविधा मिलेगी साथियों भाजपा सरकार ने गरीबों को चार करोड़ पक्के घर बना कर दिये हैं अब जो अतिरिक्त जानकारिया राज्य सरकारों से मिल रही है क्योंकि परिवारों के विस्तार होते हैं एक घर से दो घर बन जाते हैं और खुद नया घर बनाने की शक्यता संभावन होती हैं तो उन परिवारों के भी चिंता करते हुए हम तीन करोड और घर बनाने का संक्रत लेकर के आगे बढ़ेंगे अभी तक हमने सब्सक्रते सिलिंडर घर घर पहुंचाएगे अब हम पाइप से सस्ती रसोई गैस गर घर पहुंचाने के लिए तेजी से काम करेंगे हमने करोडों गरीप परिवारों को मुप्त बिजली कनेशन दी है अब हम करोडों परिवारों का बिजली बिल जीरों करने और बिजली से कमाई के अवसर पाया करने की दिशामें काम करेंगे पीम सुर्य घर मुप्त बिजली बिजना हमने लागों की है एक करोड लोग इस पर रिजिश्री करा चुके हैं अब तक भाजपा का संकल्प है कि इस जोजना पर और तेजी से काम किया जाएगा घर में बिजली तो मुप्त होगी होगी अतिरिक्त बिजली बेज करके कमाई भी होगी साथ साथ आज जो इसको स्कूटर कार के पैट्टो का खर्चा होता है अगर वो इलेक्रिक वहिकल करना है तो उससे उसकी चार्जिंग व्यवस्ता भी उसको मुप्त में अवेलेबल हो जाएगी यानि उसका ट्रांस्पोर्टेशन भी मुप्ति के तरफ जाएगा साथों बीते वर्षों में करोन लोगों को एंट्रेप्रिनर बनारे का काम मुद्रा योजना ने किया है करोनों के संख्या में इस योजना से जॉब जनरेट हुए हैं लाखों लोग जॉब क्रियेटर मने हैं इस सफंस्ता को देखते हुए अब भाजपा ने और एक अंकल्प लिया है अब तक मुद्रा योजना के तहट लोन के सीमा दस लाक रुपिय करती थी अब भाजपा ने इससे बढ़ा कर 20 लाक रुपिय करने का इराजा किया है और मुझे पक्ता विश्वास है कि इंडस्ट्री 4.0 का जो यूग है उसमें जिस प्रकार के इको सिस्टीम की जरूरत है छोटे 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 उद्योगों के जरूरत है ये इंडस्ट्री 4.0 के नेटवर्क को बनाने के बढ़ाने के लिए ये नई ताकत के रुपिय काम आएगा से शहर हो या गाउं युवाओं को अपनी रूची का काम करने के लिए और अधिक पैज मिलेंगे आज जादी के बार पहली बार रेहडी पट्री ठेले के ले हमारे भाई बहनों को दिगिनजी मिले ब्याज के चेकर से मुक्ति मिले इससे इसमें स्वानिती योजना ने बहुत बड़ी भूमी का निभाई है एक बहुत बड़ा रिवोलूशन आया है लेकिन अब तक बड़े शहरों तक सिमित था आज रेडी पट्री ठेले वाले मेरे भाई बेहनों को बैंक में बीन बैंक में बीना गारंटी दिये मदद मिल रही है मतलब मोदी उनकी गारंटी करता है भाजपा इस योजना का भी दो तरह से विस्तार करेगी एक तो पचास हज़ा रुपिय का कर्द की जो लिमिक है उसको बढ़ाया आएगा और दूसरा इसी योजना को देश के छोटे कस्मों और गाउं देहाद के भी रेड़ी पट्रिवा के लिए खोल दिया जाएगा साथियों इनको किसी ने नहीं पूछा उनको मोदि पूजता है और यही सबका साथ सबका विकास का भाव है और यही भाजपा के संकल्प पत्र की आत्मा है दस वर्सों में हमने दिव्यांग जनों के लिए अनेक सुभित दी है दिव्यांग साथियों को पी-एम आवास की योजना में प्रात्थिक्ता दिए लाएगी उनकी विशेश जरुरतों के अनुसार उन्हें आवास मिल सके उसके आर्किटेक्टर में बदल करना पड़ेगा, डिजाइन में बदल करना पड़ेगा इसके लिए विशेश रुट से चान दे करके काम किया जाएगा प्रांस जेंडर साथियों को भी पहले किसे नहीं पूशा ऐसे साथियों को पहचान और प्रतिष्ठा देने का भी भाजपा ने प्रारंब किया है भाजपा ने ट्रांस जेंडर साथियों को भी अब आईश्मा भारत योजना के दाएरे में लाने का निरना लिया है साथियों भारत आश विमेन लेट डिवलोप्मेंट में दुनिया को दिशा दिखा रहा है पिछले दस वर्ष नारी गरिमा नारी को नए आउसरों को समर्पित रहे हैं आने वाले पांच वर्ष नारी शक्ती की नई भागीदारी के होंगे इते दस वर्ष में दस करोड महिलाएं स्वयम सहायता समूह से जुड़ी है दस करोड बहनों के सहायता समूह को अब हम आईटी, सिक्षा, स्वास्थ, रिटेल और टुरिजम जैसी सेवाओं के लिए जैसे होमस्टे वगरे होता है हम उनको ट्रेनिंग देंगे अभी तक एक करोड लगपती दीदिया बन चुकी है अब मोदी ने तीन करोड बहनों को लगपती दीदी बनाने की गारंटी दीदी नमों ड्रोन दीदी योजना से गाउं गाउं में बहने ड्रोन पाइलर्ट बनेगी गाउं की महलाओं से जब मैं मिला तो यह कह रही थी हम तो साइकल भी चलाना नहीं जानते थे गाउं में हमें कोई पूस्ता नहीं था आज हमारी पहचान पाइलर्ट की बन गई है हम ड्रोन पाइलर्ट के नाते गाउं में एक प्रतिश्था के असान प्राप्त हुआ है सरकार जो ड्रोन दे रही है उसकी कीमत दी लाखों रुप्यों में है लेकिन मैं रानुबव है हमारी माताएं पाइलर्ट ने उसको भी बहुत बढ़िया तरीके से समालती है टेक्नोलोजी भी सीख रही है और इससे उनका सम्मान भी बढ़ा है आगे भी बढ़ेगा हमाई भी बढ़ेगी इतना ही नहीं एक बहुत बड़ा रिवलुशन टेक्नोलोजिक ड्रिवन एग्रिकल्चर को इसके एक धूरा के रुप में यह हमारी ड्रोन दिजी जाएगे वो धूरा भी बनेगे उसी प्रकार महिला खिलाडियों को लो में आगे बढ़ेने के लिए विशेश प्रोग्राइब और विशेश सुविधाएं बनाई जाएगी बहनों बेटियों के पहतर स्वास्त के अपने मीशन को आगे बढ़ाते हुए अब हम सर्वाइक अगल कैंसर से मुक्ति के लिए अभियान चलाएंगे साथियों हम गाउं की पूरी अर्थ दवस्ता को संपूर्णता में देखते हैं इसलिए खेती हो पशुपालन हो फिसरीज हो सबको सब्सक्तर है यह भाजपा ही है जो किसान क्रेडिट कार के दाइरे में हमारे पशुपालत भाई बहनों को हमारे मच्वार भाई बहनों को जोड़ा है पी-म किसान सम्मा निदिर का लाब भी देश के दस करोड किसानों को आगे भी जारी रहेगा पर चलते हुए भाजपा राष्टिय सहकारितान नीती ले करके आएगे और ये बहुत बढ़े क्रांतिकारी दिशा में बढ़ने में देश भर में डेश सहकारी समित्यों की संख्या भी बहुत बड़ी मात्रा में बढ़ाई जाएगी कुछ महिने पहले ही दुनिया की सबसे बड़ी अन्न भंडारन योजना जुरू हो चुकी है भारत को ग्लोबल नुट्रिशन हब बनाने के लिए हम स्री अन्न सूपरफूर पर बहुत अधिक बल देने वाले हैं इससे स्री अन्न पैदा करने वाले दो करोड से जादा छोटे किसान को विशेश लाव होगा हम दलहन और तिलहन में आपमन निर्भरता के लिए किसानों को हर प्रकार की मदद करेंगे भारपा, सब्जी उत्पादन और स्टोरेज के लिए नए क्लस्टर्स बनाएगी फिसरी सेक्टर के लिए भी नए प्रोडक्शन और प्रोसेजिंग क्लस्टर्स बनाएगे हमारे मचली पालक साथ्यों को सीवीड की खेती और मोती की खेती के लिए भी पूत्सान दिया जाएगा धर्ती मा की रख्शन के लिए प्राकृतिक खेती नेचरल फार्मिंग उस पर ब्रोड़ दिया जाएगा भारत एक बहुत बड़ा रिवर्शरी काम शुरू किया है और सपलता मिली है नेनो यूरिया नेनो यूरिया के जादा से जादा इस्तिमाल पर भी जोग लिया जाएगा भाजपा ने किसान समरुद्धी केंद्रों के विस्तार का भी संकल्प लिया है भाजपा का संकल्प भारत को फूर्ड प्रोसेसिंग हब बनाने का है इससे वेल्व एडिशन होगा किसान का फायदा बढ़ेगा रोजगार के अवसर भी बढ़ेंगे यह फूर्ड प्रोसेसिंग प्रांट्स रूरल एकोनामी के लिए नए ग्रोथ इंजिन बनेंगे आतियों देश में जन जातिय समाज के योगदान को मान्यता देते हुए हमने जन जातिय ग्रोथ दिवस मनाना तैक किया है अगले वर्ष दोहजार पचीश में बगवान बिर्सा मुंदा की एक सो पचासवी जनम जनती है इसे राष्टिय सर पर मनाये जाएगा जन जातिय गव्रोव अभ्यान को राष्ट भर में गती दी जाएगी बाजपा जन जातिय ग्रोथ पर अनुसंधान को भी प्रोथाही जाएगी डिजिटल जन जातिय का अकडेमिकी भी सापना की जाएगी वन पज आधारिक स्टार्ट अप्स और स्वयम सहायता समों को भी बढ़ावा दिया लाएगा साथसों से जादा एक लव्य स्कूलों के निर्मार के लख्ष को भी जल्द से जल्द प्राप्त किया जाएगा साथ्यों भाजपा विकास भी और विरासत भी उस मंद्र में विश्वास करती हैं हम पूरी दुनिया में संत तिरुवलुवर कल्चरल सेंटर्स का निर्मान करेंगे दुनिया की सबसे पुरानी भाषा तमील की इस देश का गवरव है हमारा गवरव है तमील भाषा की वैश्विक प्रतिष्टा बढ़ाने के लिए भाषा हर प्रकार के नए उप्रम शुरू करेगी प्रयास करेगी हमारे प्रेश में तुरिश्व का जो पोटेंशन है उसे भी अनलोग किया जाना बाकी है भाजपाद्वारा विश्व प्रवाशी ग्लोबल टुरिश्व को हमारी विरासत से जोड़ा जाएगा और इस विरासत को हम वर्ल हेरिट के साथ जोड़ेंगे जैसे नालंदा हो लो थल हो हौई सला के पवित्र मंदिर समो हो बौद सल हो जैसे अनेक थलों का विकास किया जाएगा अभी एक ओनलाइन कॉंपटिशन चल रहा है जिसमें देश के लोग तुरिजम के डेस्टिनेशन के रैंकिंग कर रहे है यह तुरिजम डेस्टिनेशन की रैंकिंग जो हो रही है इसकी आधार पर अच्छे तुरिस्ट डेस्टिनेशन का जो पसंद लोग करेंगे उनको सिलिक करके उनके सरवांगिन विकास के लिए डेवल्ट्मेंट के लिए और विदेशी तुरिस्टों को भी आकर शिकरे उस सोचा हुआ है तुरिजम वो सक्तर है जो सबसे कम निविश्ट में सबसे जादा रोजगार प्यादा करता है तुरिजम बढ़ता है होटल रेस्टोरंट होटो रिक्षा वाले सभी को इससे फाइदा होता है भाजपा इको टुरिजम के सेंटर्स भी बनाएगी इससे होमस्टे के जो अवसर बनागे उसका लगाप हमारे ट्राइबल परिवारों को होगा भाजपा सरकार होमस्टे के लिए महिलाओं को विशेश रुप से आर्थिक मदद देने की योजना बना कर आएगी साथियों 21 सदी के भारत बुनियाद भाजपा तीन तरह के इंफ्रस्टक्टर से मजबूत करने जा रही है पहला है kinda social infrastructure ऐ कि डूसरा है digital आवरा सट्र तीसरा है physical compliments by social infrastructure के लिए हम है नए नए इंश्रंस खोड़ रहे हैं है marvelous भारण मेडिकल कॉलेज बन बार रह रहे हैं है आविश्पान मंदिर गाव में बना रहे हैं इतने अश्र्हा reproduce नहीं हमारे जो विशेश का ट्रक ड्राइवर से उनके लिए हम हाइवेज के पास उनको सफिशन रेस ले एट्सिलेंट कम हो इसके लिए बहुत बड़े इंफ्रासेक्टर डेवलप करने जा रहे हैं कि ड्राइवर सफर के दर्म्यान हाइवेट पर जो समय उसको स्दान के लिए चाहिए अन्य सुविद्र के लिए चाहिए रेस करना हो तो उसको मिले तो ऐसे बारिक अन्य शेत्रों को ढूंड करके हम सोशल इंफ्रासेक्टर पर बल दे रहे हैं कि दूसरा है फिजिकल इंफ्रास्टर इसलिए हम देश भर में हाइवेट रेलवेट एरवेट वोटरवेट उनको आधुनिक बना रहे हैं तीसरा है डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर आख इसलिए हम फाइवजी विस्तार कर रहे हैं स्विक्जी पर काम कर रहे हैं और इंडेश्टिप 4.0 के लिए डिजिटल इंफ्रास्टर इंफ्रास्टर सेक्टर यह उसकी टिकबन होती है हम industry 4.0 को देखर रखते हुए हमारे digital infrastructure को तयार कर रहे हैं हम सरकार की जादा से जादा सेवाओं को online बना रहे हैं common service center की संख्या बढ़ा रहे हैं ONDC online जो लोग खरीदी करते हैं उसके लिए platform ONDC और telemedicine का विस्तार रहे हैं इन तीनों तरह के इना सक्षर social, physical और digital का मजबुती से विस्तार भाजपा की एक प्रमूख एक प्रकार से पुरानी सोच सालत गती भी तेगी scale भी बहुत बढ़ा होगा scale और speed इतना बढ़ेगा कि उसकोप भी बढ़ जाएगा ये भाजपा की सरवच प्रास्विक कावमस है हमारे देश में urbanization को शहरी करण को पहले की सरकारे चनोती माना करती है भाजपा उसे रूपे देखती है हम देश में नएने satellite टाउंस बढ़ाएंगे जो देश के विकास का ग्रोथ सेंटर बनेंगे रोजगार के नए आउसर बढ़ाएंगे देश के एविएशन सेक्टर के विस्तार पर भी आजपा का जोड है अपी देश ने आपको पता होगा करीब एक हजादा नए विमान का ओर्डर दिया हुआ है भारत ने वो अपने साथ एंप्लोईमेंट की भौत दारी नई संभावनाएं लेकर आएंगे पाइलर्ट एरलाइन क्रूप ग्राउंड साथ इससे जुड़ा लॉजिट्री ट्रांस्पोर्टेशन ऐसे अने एक सेक्टर में नए आउसर क्रेट किये होगे सेक्टर देश के छोटे शहरों में रहने वाली वहां के लिए भी ड्रीम सेंटर बनने जा रहे हैं साथियों भाजपा देश के कोने कोने में बंदे भारत ट्रेश का भी विस्तार करेगी देश में बंदे भारत के तीन मोडिल चला करेंगे बंदे भारत स्लीपर बंदे भारत चेर कार और बंदे भारत मेट्रों इस तीन प्रकार से हम इसको करेंगे उसी प्रकार से एक बहुत महत्वपूर कदम हम उठे जा रहे हैं आधुली भारत की और विक्सित भारत के दिशा में के लिए आज अमदाबाद मुंबई बुलेट ट्रेन का काम जोरों से चल रहा है और करीब परीप पूर्णता पर पहुंच रहे हैं उसी प्रकार से बुलेट ट्रेन आज जैसे पस्चिम हिस्से में एक बुलेट ट्रेन काम करने जा रही है अब भाज़पा का संकल्प है आने वाले समय में उत्तर भारत में एक बुलेट ट्रेन दक्षिन भारत में एक बुलेट ट्रेन और पूर्वी भारत में एक बुलेट ट्रेन वैसे उत्तर दक्षिन पूरव पस्चिम चारों दिशाओं में एक एक बुलेट ट्रेन के प्रोजेक्ट से हम अजुनिक्ता की तरफ जाने को गति देंगे इसके लिए सर्वे का काम भी जल्द शुरू किया जाएगा भाजपा का संकल्प पत्र देश को आत्मन दिर्भरता की तरफ ले जाने वाला है डिफेंट सेक्टर हो, एडिबल ओइल हो, एनर्जी इंपोर्ट हो, भारत कब तक दूसरे देशों पन दिर्भर रहेगा आज हम एनर्जी को इंपोर्ट करने के लिए लाखों करोड रुपय का फोरेड एक्षेंग करते हैं इसलिए भाजपा का बहुत बहुता फोकस ग्रीन एनर्जी और एनर्जी में आत्मन दिर भरता पर है इसलिए पैट्रोल में इथेनॉल की ब्लैंडिंग हो, प्रीन हाइड्रोजन हो, रिजियोबल एनर्जी हो, गोबर्दन हो, बायो फियल हो, सभी छेत्रों में और अज़िक तेजी लाई जाएगी ये हमें आत्मन निर्भर बानाने के साथ ही परिवरण की दुरुष्टी से भी देश को सुरक्षा प्रदान देगा इससे देश में बहुते संख्या में ग्रीन जॉब्स पैदा होंगे हरी तुर्दगार बहुत विस्तार होने वाला है आज हम देख रहे हैं कि देश में इलेक्रिक वहिकल का मार्केट कितनी दीजी से बढ़ रहा है दस साल पैसे दस साल पहले एक साल में सिरुप दो हजार इलेक्रिक वहिकल बिके थे एक साल में दो हो जारा है जबकि पिछले ही सब्सक्राइब सत्रा लाग से जादा इलेक्रिक वहिकल बिके हैं पूरे देश में चार्डिंग स्टेशन और जरूरी इंफ्रासेकर बनाये जा रहे हैं और इए वहिकल का इतना प्राव होने वाला है तो मैंने घर में भी जैसे पीम सुर्य घर से जोड़ करके घर में भी चार्डिंग स्टेशन और मुप्त में ट्राविलिंग उद्धिशा में भी हम बढ़ रहे हैं इससे उभरते हुए सेक्टर से भी देश में रोजगार की अनेक नई संभावनाय बनने जा रही है साथियों भाजपा का संकल्प है भारत को दुनिया के उभरते हुए सेक्टर का ग्लोबल हब बनाने का है वो समय दूर नहीं जब भारत दुनिया का ग्रीन एनर्जी हब होगा फार्मा हब होगा इलेक्टोनिक हब होगा आटो मुबाइल हब होगा सेमिकंडक्टर हब होगा इनोवेशन हब होगा लीगल इंसॉरंस हब होगा कॉंट्रिंग कॉमर्टियल हब होगा वो दिन दूर नहीं जब दुनिया के बड़े-बड़े इक्रामी सेंटर्स भारत में होगे भारत ग्लोबल केपेबिलिटी सेंटर्स ग्लोबल टेकनलोजी सेंटर्स ग्लोबल एंजिनेरिंग सेंटर्स का बहुत बड़ा हब बनेगा स्पेस भी हमें बहुत बड़ी ताकत के रुपे भीश्वम है बहुत बड़ी ताकत के रुपे उभरेंगे और उसके लिए निश्चित रोड मेप से हम आपके बनेंगे और ये भारत के यूद के लिए इतनी समारी opportunities लेकर आएगा जिसके उन्हों ने शायर कलपना भी नहीं की होगी आतियों आज विश्व में अनिस्वित्ता के बादल चाये हुई है युद्व की सिती बनी हुई है तो पूर्ण है पुरा विश्व संकटे ऐसे समय में इन छेटरों में रह रहे भारतियों की सुरक्ष्व यह हमारी प्रात्मित्ता है और जब गुर्णा में इतना प्रकार के भाती भाती प्रकार के तनाल चलते हो तुफान चलते हो तब ऐसे समय में भारत में एक मजबूत पूरुन भहमत वाली स्थीश सरकार की आवस्त्ता अनेक गुना बढ़ती है ऐसी सरकार जो देश को आर्फित रुप से भी समरुद बढ़ाएं और भाजपा इसके लिए संकल्प बद्द है आज आपने देखा है कि भाजपा का इस संकल्प पत्रा भाजपा का इस मैनिफेस्टो ऐसी ही एक सरकार की गरंटी देता है भारत विश्वबंधु के तौर पर मानुता के कल्याण के लिए निरन तर प्रयासरत रहेगा साथियों भारतिये जनता पार्टी देश हित्में बड़े और कड़े निरने लेने से कभी पिशे नहीं हरती हमारे लिए दल से बड़ा देश है नारी शक्ती बंदन अधियम अब कानून बन चुका है बीजेपी ने आर्टिकल 370 को हटाया और हम CAA लेकर आएगे रिफार्म ट्रांस्फोर्म के मत्र पर चलते हुए हम और तेज़ी से आगे बढ़ेंगे गुड़ गवननस्ट डिजिटल गवननस्ट और डेटा गवननस्ट के लिए देश में आवश्यक्त इंफ्रस्ट्रस्ट्र और एकोस्ट्रिम तैयार किये जाएंगे हम वन नेशन वन एलेशन के विचार को भी साकार करने का संग्पले करके आगे बढ़ेंगे बीजेपी युनिफॉर्म सिविल को भी देशित में उतना ही आवश्यक्त तमढ़ी है आपने देखा है कि पिछले दग साल में ब्रस्टाचार पर भाज़ा संग्तार ने कितनी बड़ी कड़ी कारवाई चाहिए ब्रस्टाचार गरीब का हक छिनता है मद्यमवर का हक छिनता है राष्ट्रियत सर पर होने वाले हजानों करोर के घोटाले अब बंद हुए हैं अब गरीब को उसका हक मिल रहा है और गरीब को लुटने वाले जेल जा रहे हैं बस्ता चारियों पर ऐसे ही मुझर अंतर सक्त कारवाई होती रहेगी ये मुझर की गारंटी है साथियों मैंने लाल किले से काथा कि यही समय है सही समय है आने वाले एक हजार वर्सों के लिए भारत के भविश्य को तै करने वाला यह उत्तम से उत्तम अवसर है उत्तम समय है भाजपा के संकल्प पत्र पर चार जून के नतीजे के बाद तुरंट तेजी से काम शुरू हो देगा सरकार पहले ही सो दिन के एक्शन प्लावर काम करना प्रारम कर दिया है देश के लिवों का एंबिशन देश के एक सो चालिस करोर वाथियों का अपना एंबिशन यह मोदी का मिशन है अभी हमने चंद्रयान की सफलता देखी अब हम गगन यहिन का गवरव अनुभव करेंगे हमने जी ट्वेंटी में दुनिया का भारत में स्वागत देखा अब हम और पिसकी महिजबानी के लिए पूरी ताकर लगाने वागे यह नया भारत रक्तार पकड़ चुका है अब इसको रोकना संबह हुआ है इसलिए इस संकल्प पत्र को में दोदी की गारंटी के रुप में देश वाशियों के समक्ष आशिरवाद के लिए रख रहा हूँ 144 तरोर देश वाशियों के सपनों को रिकत में बुनने के लिए हम यह संकल्प पत्र करके आए हैं मैं देश वाशियों से प्रार्षना करता हूँ कि माभारती के कोटी जनों के कल्यान के लिए विच्छिज भारत के सपने को सिद्ध करने के लिए इस संकल्प पत्र को लगू करने के लिए तेज गती से आगे बढ़ाने के लिए हमें आशिरवाद दे हमारी शक्ति और बढ़ाएं इसी एक प्रार्षना के साथ देश वाशियों का अभिनन्द करते हुए हैं मैं मेरी वाणी को विराम देता हुँ बहुत बहुत धन्यवाद